दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं india की सबसे खूबिया fighterjet के बारे में। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अजग का विषय है mig25 foxbat. भारतीय वायुसेना mig25 we foxbat का गर्व और चमक, शक्ति और उत्कृष्टता का सही उदाहरण है। मिग या Mikoyan-Gurevich MiG 25 iaf का एक supersonic interceptor और टोही विमान है। इसे अपने हल्के शरीर के कारण सेना में सबसे तेज सैन्य विमान माना जाता है। iaf MiG 25 FOXBAT की अनकही कहानी। चलो मई उन्नीस सौ सत्तानवे तक वापस आ जाओ। इस्लामाबाद में एक विशिष्ट दिन था जब लोगों ने एक असामान्य ध्वनि सुनी जो एक बादल फटने की तरह लग रहा था। पाकिस्तान की सेनाओं को इस असामान्य ध्वनि के बारे में पता चला और ट्रैकिंग की कोशिश की जब उन्हें यह समझ में आया कि एक विमान पाकिस्तान से भारत के लिए दौड़ रहा था। पाकिस्तान की सेना को पता था कि यह उनका विमान नहीं था और इसकी उत्पत्ति का अनुमान लगाना शुरू कर दिया। कलाकृति और कोई और नहीं बल्कि मिग माइनस पच्चीस मुकाबला था। ये भारतीय वायुसेना का सबसे गुप्त और शक्तिशाली विमान था, जो गरुड़ नाम से प्रसिद्ध था और लोगों ने सुना कि लोगों ने मिग द्वारा उत्पन्न सोनिक बूम था। उस समय iaf के पास जिस विमान थे वह एशियाई क्षेत्र में सबसे शक्तिशाली विमान था, जिसकी कोई भी विमान तुलना नहीं कर सकता था। इसके अलावा foxbat में जो विनिर्देश और विशेषताएं शामिल हैं वे अभी भी अधिकांश विमानों में दुर्लभ हैं। mig25 foxbat के बारे में अनकही तथ्य। एक, foxbat भारतीय वायुसेना का सबसे गुप्त विमान है। iaf ने मीडिया के लिए अपने डिकमीशन से कुछ दिन पहले मिग के अस्तित्व का खुलासा किया। मिग बरेली वायुसेना के 102 ट्रिकोनिक स्क्वाड्रन से संबंधित है। दो, शिव अरूर लिवफिस्ट के संस्थापक मिग के बारे में बात करने और रिपोर्ट करने वाले पहले व्यक्ति थे जब उन्होंने बरेली एयरवेज का दौरा किया। तीन, mig25 foxbat एक हवाई जहाज है जिसने 25 से अधिक वर्षों तक भारतीय वायुसेना की सेवा की है और हवाई गतिविधियों पर संदेह करने के लिए सुपरस्पीड की भूमिका निभाई है। इसके अलावा इसने भारत की शत्रुतापूर्ण सलाह के बारे में संवेदनशील जानकारी लाने में भी योगदान दिया है। चार, वायुसेना में अपनी गोपनीय स्थिति के कारण केवल 25 पायलटों या अधिकारियों ने 25 वर्षों के लिए इस हवाई जहाज का संचालन किया है। iaf के बाकी लोगों को foxbat के अस्तित्व और योगदान के बारे में भी पता नहीं था। पाँच, मिग कॉम्बैट ने भारतीय iaf के सबसे तेज विमान, सर्वोच्च सेवा सीलिंग और कई अन्य जैसे कई शानदार खिताब और पुरस्कार भी दिए हैं। छह, सितंबर 1976 में mig25 के साथ एक दुखद घटना थी जिसमें अमेरिका ने इसे पकड़ लिया। जब अमेरिकियों ने विमान की जांच की तो वे इस तरह के असाधारण विनिर्देशों और सुविधाओं को देखकर चौंक गए। उपयोग की जाने वाली सामग्री और इसके वैक्यूम ट्यूब रडार और आयोजित वेल्डिंग तकनीक ने सभी को चकित कर दिया। foxbat की सबसे रोमांचक विशेषताओं में से एक इसकी अल्ट्रासोनिक गति थी, जो मैक तीन की गति को भी हरा सकती है। लेकिन किसी भी जटिलता को रोकने के लिए यह मैक की गति से कभी नहीं चला था। iaf ने 1981 में mig25 को शामिल किया, जिसमें इस विमान के आर वेरिएंट का उपयोग किया गया था। यह एक टोही और गैर बमवर्षक संस्करण था जो निहत्था था और मुकाबला के लिए पात्र नहीं था। मिग के बारे में सबसे अच्छी बात यह थी कि उच्च स्तर पर संचालित करने के लिए इसकी अपराजेय गति और शक्ति थी।